फाइनली आज हम एक और मेडिसिन के रिन्यू के बारे में समझेंगे। ये मेडिसिन जो है ये यूनिएंजाइम टैबलेट्स है। यूनिएंजाइम टैबलेट्स सिरप भी आते हैं। इसके बारे में ये यूनिएंजाइम क्या होते हैं हम ये समझेंगे तथा इनके उपयोग कैसे किए जाते हैं ये समझेंगे तथा इनको किस डोज में कैसे मात्रा में लिया जाता है, इनके क्या साइड इफेक्ट्स हैं इसके बारे में भी हम इस वीडियोज में समझेंगे। चलिए अगर जो हम समझें कि यूनिएंजाइम क्या होते हैं तो मैं आपको बताऊं, जो मुख्य रूप से पेट की परेशानी और उपापचय के इलाज के लिए उपयोग में लाया जाने वाला ये टैबलेट है। और साथ ही साथ इसे काले मल मतलब लूज मोशन और पेट में दर्द पूरी पेट में दर्द में पूरी तरह से इसे राहत मिल सकती है। अगर जो बात करें यूनिएंजाइम की रचना की, रचना की मतलब किन चीज़ों से ये मिलकर बने हैं, तो यह एक्टिव चारकोल मतलब सक्रिय चारकोल जो कि 75 मिलीग्राम होता है, प्लस जो है फंगल मतलब डायस्टेक्स जो कि 100 मिलीग्राम्स होते हैं, और एक है पॉम्पेंस, पॉम्पेंस जो कि 60 मिलीग्राम्स होता है, इनसे मिलकर बना होता है। ये निर्माता, ये कौन सी कंपनी निर्माण करती है तो मैं आपको बता दूं, ये यूनिक केमिकल लिमिटेड कंपनी निर्माण करती है। और अगर जो हम बात करें किन किन फॉर्म में उपस्थित हैं तो इनके फॉर्मेट जो होते हैं वह गोलियों में, कैप्सूल्स में और सिरप में यह रिप्रेजेंट है। बात करें इसके टेबलेट्स की प्राइस की, तो इसकी जो टेबलेट्स का प्राइस होता है, एक पंद्रह टेबलेट्स आते हैं और टेबलेट का जो प्राइस होता है वह पैंतालीस से मतलब फोर्टी फाइव से फोर्टी एट रुपीज़ तक हो सकते हैं। करें अगर जो यूनिएंजाइम के उपयोग के बारे में मतलब यूज के बारे में, तो पहले हम समझेंगे कि पेट में फूलन अगर जो है तो आंतों की गैस के इलाज के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इससे पेट के जो फूलन होता है उसमें इसका बहुत ही अच्छा यूज है। अगर बात करें नाराजगरी की बात करें, अगर जो नाराजगरी जो एक आ, समस्या है, अमल की वजह से नाराजगरी का इलाज करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। फाइनली इसका जो उपयोग है वो गले के सूजन के लिए, गले में सूजन या खराश आदि के इलाज के लिए भी इसका उपयोग किया जा सकता है। लेकिन सबसे अधिक मात्रा में इसका उपयोग लूज मोशन के समय मतलब पेट में कब्ज या फंगल के या पेट में दर्द के इलाज के लिए बहुत ही रामबाण इलाज है यह। पेट में बनी हुई गैस की समस्या का सबसे नाजुक और रामबाण इलाज है यह। ओके, तो फाइनली हम समझते हैं कि यूनिएंजाइम कैसे काम करते हैं इसके बारे में। तो पहले हम समझें यूनिएंजाइम में जो सबसे ज़्यादा एक्टिव चारकोल होता है मतलब सक्रिय चारकोल जो फंगल डेक्टोज और पॉन्सेस में शामिल होते हैं। अगर जो मैं बात करूं एस्पारगिस से प्राप्त अगर जो फंगल डेक्टोज की बात करें जिसमें कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने और भोजन की खराबी को रोकने के द्वारा काम आता है। और अगर जो करूं पपैन प्रोटीन को तोड़ने और पाचन समर्थन करने का कार्य करता है। और साथ ही साथ यह सक्रिय चारकोल जो है अवांछनीय विषाक्त पदार्थों को बांधकर और उन्हें शरीर से बचाने का काम करता है। एंजाइम टैबलेट की बात करें तो पेट में एसिड स्राव से करने में इसका बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान होता है। हम बात करें यूनिएंजाइम को किस डोज में कैसे लेते हैं, तो इसके बाद में बात करें तो यूनिएंजाइम आमतौर पर टैबलेट के रूप में उपलब्ध होता है। यूनिएंजाइम टैबलेट को आमतौर पर एक गिलास पानी के साथ भोजन करने के बाद लिया जा सकता है। गोली को कूच कर या चबाकर नहीं खाया जाएगा। यह एक पूरी से निगला जा सकता है, मतलब पूरे रूप में हम अंदर इसे हम अंदर इसे निगलेंगे। डॉक्टर द्वारा बताए गए खुराक के आधार पर ही इसे हम लेंगे, इसका यूज करेंगे। साथ ही साथ हम बात करें यूनिएंजाइम के सामान्य खुराक की, तो हर व्यक्ति के लिए आयु, वजन, मानसिक स्थिति, एलर्जी में इतिहास और रोगों की स्वास्थ्य स्थिति के अनुसार यूनिएंजाइम का खुराक डॉक्टर द्वारा पूर्णतः की जा सकती है, उसके आधार पर ही आप लें। लेकिन आमतौर पर वयस्क जो खुराक है वह दिन में एक बार एक एक मतलब पचास एम टैबलेट या सौ एम जी का टैबलेट, उसमें से सिर्फ हम एक बार ले सकते हैं, एक बार सुबह और शाम के समय ले सकते हैं। अगर जो हम बात करें यूनिएंजाइम के साइड इफ़ेक्ट की, मतलब दुष्प्रभाव की, जो दुष्प्रभाव है वह यह है जो पेशाब करते समय दर्द हो सकता है और काले मल की संभावना बन सकती है, पेट में दर्द, कब्ज और गैस्ट्रिक समस्याएं हो सकती है, हल्के त्वचा में जलन की आशंकाएं दिखती हैं। आज हमने फाइनली यूनिएंजाइम के टैबलेट्स के रिन्यू के बारे में समझा। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर जो ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नए हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।